नमस्कार, मैं हूं सरगम पंत और आप देख रहे हैं गुरु मंत्र। और आज हमारे साथ है देश के सबसे बड़े गुरु astro scientist GD Vashisht ji. पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है गुरुदेव।
बाबा भोले खुशियां दे, सुख दे प्रभु।
तो चलिए इससे पहले आपकी शुरुआत करें, आपको बता देते हैं आज के विषय के बारे में। तो आज हम बात करेंगे सावन के महीने की। तो आज से सावन के महीने की शुरुआत हो गई है, यानी कि आज है सावन का पहला दिन। और हमारे हिंदू धर्म में ये दिन बहुत ही ज्यादा खास माना जाता है, क्योंकि सावन के महीने में ही माँ पार्वती ने भगवान शिव की तपस्या की थी और भगवान शिव ने खुश होकर माँ पार्वती को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। और ये भी माना जाता है, ऐसी मान्यता है कि अगर सावन के महीने में आप सच्चे दिल से भगवान शिव से कुछ भी मांगेंगे, उनकी पूजा पूजा करेंगे, तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। तो चलिए आज बात करेंगे कि कैसे प्रसन्न किया जाए भगवान शिव को, पर और कौन से विषय हो ये भी जान लेते हैं। सावन में शिव जी को प्रसन्न करने के अचूक उपाय जानेंगे। शिव का स्वरूप कैसे बदलेगा आपका जीवन, क्या कहता है शिव का डमरू और त्रिशूल, रुद्र के तांडव और त्रिनेत्र का पूरा सच जानेंगे। तो चलिए, सावन की शुरुआत तो हो गई है और खुशी की बात यह है कि GD वशिष्ट जी हमारे साथ आज लाइव जुड़ गए हैं। तो अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी प्रश्न है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। उसके लिए अभी के अभी फोन उठाइए और स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे नंबर पे कॉल कीजिए। अगर आप गुरुदेव से सवाल पूछना चाहते हैं, हमारे शो पे कॉलर बनना चाहते हैं, तो पहले नंबर पे कॉल करें। और अगर आप साक्षात गुरुदेव से मिलना चाहते हैं और उनसे मिलकर के सवाल पूछना चाहते हैं तो मिलने वाले नंबर पे कॉल करें। तो चलिए आपके प्रश्न भी लेंगे, लेकिन सबसे पहले गुरुदेव आपसे पूछना चाहती हूँ कि सावन का हमारे जीवन में क्या महत्व है?
बेटा, सावन का हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। कहते हैं सावन में इस सृष्टि के पालनकर्ता श्री विष्णु भगवान इस वक्त अपना सारा कामकाज भोलेनाथ को सौंप के वो स्वयं पाताल लोक में, जो उनका दिव्य लोक है, वहां पर वो आराम करने चले जाते हैं। और इस समय में धरती के ऊपर भगवान शिव और मां पार्वती यही मिलकर के हर एक जीव, हर विषय वस्तु और हर वनस्पति, हर चीज का संचालन इस वक्त में भोलेनाथ के हाथ में होता है। और अगर इस वक्त में भगवान शिव ही प्रधान है इस धरती के और वही मालिक है, तो इस वक्त में भोलेनाथ की व्याख्यान तो क्या करनी बेटा, जो कुछ करेंगे वो भोलेनाथ ही करेंगे। और इस वक्त में ही खास तौर पे किसी भी तरह की की हुई पूजा अर्चना जो भोलेनाथ की हो, उनको प्रसन्न करने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो सब कुछ जब हम करते हैं भोलेनाथ से, तो वो बहुत जल्दी भक्तों की पुकार सुन करके बहुत जल्द भगवान दर्शन भी देते हैं, मनोकामना पूर्ण करते हैं और जो उनसे मांगा जाए वो बड़े सहर्ष अपने भक्त को प्रदान करते हैं। इसके लिए आप देखिए कि कहा जाता है कि भोलेनाथ की जो राइट I है वो सूर्य है, जो लेफ्ट आई है वो चंद्रमा है, और ये बीच वाला पोर्शन जहां त्रिनेत्र कहा जाता है वो मंगल है। और ये सावन आता किस वक्त में है? जिसके एक तरफ गर्मियां हैं, जिसके दूसरी तरफ में सर्दियां हैं, ठीक है। और ये समय ऐसा होता है जिसके अंदर अगर गर्मी ढूंढो तो पूरी गर्मी नहीं मिलती, क्योंकि बरसात के मौसम में पूरी गर्मी नहीं लगती, और अगर सर्दी ढूंढो तो सर्दी नहीं मिल रही। और ये एक वक्त वाकई में ऐसा वक्त है जहां पर आज देखो कि पूरे वर्ल्ड के अंदर पुष्कर का मंदिर, यानी कि ब्रह्मा जी का मंदिर कहां है? पुष्कर राज्य में। वहां पर उनके होने का कारण क्या है? वहां पर उनके होने का कारण एक ही है कि वहां का वायुमंडल इस तरह का है कि जहां पर अगर कोई भी इंसान रहता है तो वो प्रजनन की शक्ति उसके अंदर अपने आप डेवलप होती है। कहने का मतलब आदमी हो या औरत हो, जब भी किसी के औलाद नहीं होती तो हमारे शास्त्रों में लिखा है कि अगर वो पुष्कर राज जी के स्नान कर ले, समझे, और पूर्णिमा के दिनों में करता रहे तो उसकी गोद जरूर बढ़ती है, चाहे वो आदमी हो चाहे औरत हो। अगर पुष्कर राज जी के आप जाके तालाब में स्नान करते हैं, उस वक्त में उसका जल ग्रहण करते हैं, तो कहते हैं हमारे अंदर की जितनी कमियां होती हैं उन सबकी पूर्ति होती है। और पुष्कर राज जी के तालाब की खासियत क्या है? वहां पर कोई पूजा अर्चना नहीं होती, कोई हवन यज्ञ नहीं होता, वहां पर सिर्फ फूलों से पूजा होती है और पूजा करने के बाद उसी तालाब के अंदर वो उन फूलों को विसर्जित कर दिया जाता है। उन्हीं फूलों से निकलने वाले जितने मिनरल्स हैं वो मिनरल उस पानी के अंदर होते हैं और जिसके भी शरीर के अंदर प्रजनन शक्ति की कमी होती है उस पानी को पीने मात्र से वो जागृत हो जाती है। और ऐसा ही सावन के अंदर है। सावन के अंदर ना बहुत ज्यादा गर्मी है ना बहुत ज्यादा सर्दी है, एक बीच का मौसम है और ये भोलेनाथ की कृपा से माना जाता है कि ये समय आता है। इस समय के अंदर हम जिस चीज के लिए भी ध्यान लगाएं उस चीज के ऊपर हमारा पूरी तरह से ध्यान केंद्रित होता है। जो लोग अपने परिवार को बढ़ाने के लिए सोच रहे हैं इस वक्त में भोलेनाथ उनकी वो मनोकामना पूर्ण करते हैं। जो लोग अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए सोचते हैं उनकी परमात्मा वो मनोकामना पूर्ण करते हैं। इस वक्त में जो लोग पूरी सात्विकता के साथ जीवन को जीने की चेष्टा कई सालों से कर रहे हैं और वो संभव नहीं हो पाती, इस महीने के अंदर अगर वो कोशिश करे तो वो वो भी संभव होती है। कारण ये है कि इस महीने के अंदर चंद्रमा इतने चरम के ऊपर होते हैं कि जो कि वो इतने चरम पर होते हैं कि उस वक्त में मन को वाकई में शांति प्रदान करना उनका काम बन जाता है।
जी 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 तो भगवान शिव की तो महिमा ही अपरंपार है। इस विषय में और बातचीत करेंगे, पर अभी इस वक्त हमारे साथ ममता जुड़ गई है पटियाला से। ममता, इससे पहले गुरुदेव से आप अपना सवाल करें, आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
हाँ, प्रणाम गुरु जी। प्रणाम गुरु जी।
खुश रहो बेटा, सुखी रहो।
हाँ जी, मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ जी। उसका डेट ऑफ बर्थ है सताईस अगस्त
जी,
एटी नाइन, रात नौ पाँच।
इक्कीस पांच कहाँ का जन्म है बेटा?
हाँ जी, लुधियाना का, खन्ना लुधियाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है।
हम्म हम्म
क्या पूछना चाहती हैं ममता, क्या परेशानी है आपके बेटे की?
पंडित जी, इसको इसके इसकी लाइफ के बारे में पूछना चाहती हूँ। इसका कोई भी काम नहीं बनता है ना, इसकी अभी तक शादी हुई है ना इसका कोई काम कार सेटल हो पाया है अभी तक।
बेटा इसकी जन्म कुंडली है तो ये अच्छी, लेकिन इसकी जन्म कुंडली के अंदर बेटा सूर्य ग्रहण आ गया और पांचवें घर का सूर्य और ग्यारहवें घर का राहु, ये एक ऐसे हालात बन गए जो कि पिता के सुख, अपना स्वभाव, अपने द्वारा की गई मेहनत का लाभ, ये सब कुछ ये ये खराब करी जा रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये बढ़ती उम्र के साथ में इसको हो सकता है स्वास्थ्य की बड़ी दिक्कतें भी दे दे, ये वाले भी हालात। अगर इसके पेट में गैस, एसिडिटी, कब्ज वगैरह की दिक्कत रहती है तो आने वाले भविष्य के अंदर इसको बड़ी तकलीफ भी कोई ना कोई आ सकती है। इसीलिए इसका इलाज जब तक नहीं होगा तब तक जो भी इसे लाभ मिलना चाहिए वो भी खराब, मैरिड लाइफ के सुख भी खराब, इसका स्वभाव भी खराब और आगे चल के सेहत की खराबी के योग भी बड़े बन सकते हैं। इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले बेटा सोने की चेन या पीले रंग का धागा इसके गले में जरूर डालो। हर रोज ये केसर का तिलक अपनी नाभि, जुबान और माथे पर लगाए। और तीसरा, तैतालीस सिक्के तांबे के सारी रात कच्चे कोयले की आग में जला करके सुबह सवेरे सूर्योदय से पहले या तो जल प्रवाह करे या जंगल में गिरा के आए। और तैतालीस दिन लगातार पांच सौ ग्राम जौ दूध के साथ धोकर के उनको जल प्रवाह करें और पांच सौ ग्राम जौ दूध के साथ धोकर के लाल कपड़े में लपेट के घर के अंधेरे कमरे में वजन के नीचे दबा दें। यह उपाय इसको करना जरूरी है। अब जो इसको पेट की खराबी भी दे सकता है और हो सकता है इसके छोटे मामे का हाल ये बहुत खराब करे, ये मंगल है छठे घर का। इसको ठीक करने के लिए ढाक के सात पत्ते लेकर दूध के साथ उन्हें धो करके मिट्टी के लोटे में देसी खांड भर के उसको वीरान जमीन के अंदर दबाना बहुत जरूरी है। ये उपाय करने के बाद बेटा इसके स्वास्थ्य के लिए, इसकी सेहत के लिए और साथ में इसकी कमाई के लिए और इसके स्वभाव के लिए, सबके लिए हालात अच्छे बनेंगे। इसके बाद में तुम जिस तरह का अपना पुत्र चाहती हो वैसा ही होगा। दाता खुश रहे।
गुरुदेव, सावन के बारे में बात कर रहे हैं, बहुत ही पावन महीना माना जाता है सावन का, और आज खास दिन इसलिए भी है क्योंकि आज शनिवार है। बड़े सालों बाद ऐसा संयोग आया है कि शनिवार के दिन सावन के महीने की शुरुआत हुई है और भगवान शनि तो खुद शिव को अपना भगवान मानते थे, तो फिर कैसे खास हुआ आज का दिन?
हम्म, बिल्कुल बेटा, शनिवार को सावन के महीने की शुरुआत, यह हमारे शास्त्रों में और एवं ज्योतिष में भी दिन का बहुत बड़ा महत्व है। और जब भी किसी भी चीज की शुरुआत होती है उस दिन नक्षत्र वार का बहुत बड़ा महत्व होता है। शनिवार, शनि एक ऐसा ग्रह है बेटा जो हमारे शरीर के अंदर शरीर के सारे जोड़ों के ऊपर अपना आधिपत्य रखता है और साथ ही शनि और शुक्र ये आपस में मिलकर के प्रजनन की क्षमता को बढ़ाने वाले माने जाते हैं और साथ में ही जीवन के अंदर सारी सुख सुविधाओं को देने वाले माने जाते हैं। तो शनिवार को अगर ये सावन की शुरुआत हुई है तो ये कामकाज करने वालों के लिए, जो बिजनेस करते हैं या जिन्होंने अपने पैसे की मनोकामनाओं को पूर्ण करना है और जो अपनी जिंदगी के अंदर मकान और लग्जरीज पाना चाहते हैं, उनके लिए ये सावन बहुत बड़ी अहमियत रखेगा। और इसीलिए ये लोग इस सावन के महीने में अगर शराब मांस का परित्याग कर दे और उनका त्याग करके वो सात्विक होकर के अपने पूरे दिल दिमाग को लगा करके भोलेनाथ की पूजा करके अपने कामों के लिए प्लानिंग करें और उसको बढ़ाने की कोशिश करें तो उनके लिए अति उत्तम होगा। क्योंकि शनि हमारे मकान, इंडस्ट्री, हर तरह की सुख सुविधाएं, गाड़ियों के जो सुख होते हैं और किसी भी तरह की लग्जरी के सुख, ये सबका मालिक शनि ही है। इसीलिए बेटा इस महीने में खास तौर पे आप अपने काम धंधे को बढ़ाने के लिए सबसे पहले अपने व्यवहार में एक बदलाव लाए और वो बदलाव है भोलेनाथ का। भोलेनाथ किसी भी अवस्था में कितनी भी वहां खराब स्थिति हो, वो हमेशा शांत मन से ही जवाब देते हैं। इसी तरह से आपको अपने आप को इमेजिन करना है कि आप भोलेनाथ के चेले हैं और आप उन्हीं की जो उन्हीं की जो नेचर है, उन्हीं का जो स्वभाव है, उसी का अनुसरण करेंगे आप। तो इसीलिए अपने आप को सबसे पहले पूरा शांत करिए, गुस्से को त्यागिए, घर पे भी और अपने काम की जगह पर भी गुस्सा नहीं करना। हर वक्त अपने दिमाग में ये चला करके रखें कि आपको किस तरह से काम को बढ़ाना है, किस तरह से करना है। लेकिन पहले सुबह सवेरे उठ के जाकर के, क्योंकि आप अगर काम धंधा बढ़ाने लगे हैं तो आपको सफेद फूल ले जाकर के भोलेनाथ को अर्पित करके आपको भोलेनाथ से ये मनवांछित फल देने की कामना करनी चाहिए और भोलेनाथ के ऊपर जल चढ़ाना ना भूले। और एक बात और बता दूं बेटा कि जो विधान है उस विधान को जरूर फॉलो करो। वो जो बहुत ज्यादा श्रद्धा भाव में आप जाकर के शिवलिंग को हाथ लगा लगा के पूरी तरह से उसको मिलकर साफ करते हैं, वो बिल्कुल ठीक नहीं है। वो काम कर्मकांडी पंडित जी का है। आप भोलेनाथ के ऊपर ऊपर से जल चढ़ाइए, नहीं तो उनके ऊपर जो लोटा रखा होता है, मटका रखा होता है, उसके अंदर जल चढ़ाइए, तब आपकी देखो पूजा अर्चना किस तरह से फलीभूत होती है। आप धूप दीपक वहां चला करके कम से कम पांच मिनट बैठ करके किसी और मंत्र का जाप करने की जरूरत नहीं, सिर्फ पांच मिनट आंखें बंद करके आप आराम से बैठ के ये मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इसका जाप करने से पांच मिनट आपके मन को पूरी तरह से शांति मिलेगी। जब आप उठ करके चलने लगे भोलेनाथ को प्रणाम करके, तो फौरन अपने काम के बारे में फिर सोचना शुरू करें और अपने आप से वादा करें कि आज पूरा दिन जब तक सावन चल रहे हैं, ना मैं घर पे ना मैं काम की जगह पर कहीं गुस्सा नहीं करूंगा। आप देखिए इस एक महीने के अंदर अपने आप वो आइडिया, अपने आप वो हालात बनेंगे कि आपके काम धंधे बहुत अच्छे चलेंगे।
घर में कैसे आएगी सुख और समृद्धि, कैसे किया जाए भोले बाबा को प्रसन्न, इसके बारे में भी बातचीत करेंगे। पर अभी इस वक्त अंजू हमारे साथ जन्म से जुड़ गई हैं। अंजू, इससे पहले आप गुरुदेव से अपना सवाल करें, आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
हेलो हेलो
जी
हेलो
जी, आपको हमारी आवाज मिल रही है अंजू?
हाँ जी, मिल रही है। हेलो।
जी, आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
हाँ जी, हाँ जी, मेरे बेटे की जन्म तिथि है छब्बीस जुलाई सन दो हजार आठ, सुबह जन्म का टाइम है सुबह सवा आठ बजे। छब्बीस जुलाई सन दो हजार आठ,
समय स्थान स्थान कहाँ का है बेटा?
जींद हरियाणा।
क्या जानना चाहते हो बेटा?
ये पंडित जी मैं ये जानना चाहती हूँ, मेरा बेटा पढ़ता नहीं है बिल्कुल भी, उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता, तो क्या ये आप बताएं कि ये कुछ पढ़ सकेगा, आगे कुछ बन सकता है या नहीं?
बेटा जब भी किसी बुजुर्ग पे या किसी बच्चे की जन्म कुंडली के अंदर शादी के ग्रह का योग चलता है, उस वक्त वो जो भी काम करना चाहे उसके अंदर स्थिरता नहीं आती, शारीरिक कष्ट भी थोड़े बहुत मिलते हैं और इसके अंदर पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो खास तौर पे मुसीबत हो जाती है कि वो पूरी तरह से एक जगह टिक नहीं पाते। और तुम्हारा बच्चा अभी बहुत छोटा है, लेकिन कुंडली का क्या है, वो तो जिस ग्रह योग में बन गई बन गई और उसने जो ग्रह गोचर चलने हैं वो चल ही रहे हैं। तो इस वक्त में शादी का योग चलता होने के कारण पढ़ाई में मन कहाँ लगेगा, बेशक उसकी उम्र छोटी है बेटा, तो कोई ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, यहां पर बेटा मंगल और शनि का मेल इसके लगन के अंदर है। इसके लिए तुम्हें मैं खास तौर पे सचेत करूंगा कि तुम्हारे घर में जब भी मकान बनेगा, कोई रेनोवेशन होगी या कोई तुम बना बनाया मकान लेकर के कहीं अलग जाते हो, तब इसको तकलीफें ज्यादा आ सकती है। जब भी कभी मकान लेना हो, बनाना हो, तो पहले इसका यह उपाय मैं आज तुम्हें बताऊंगा।
वरना इसे बहुत बड़ी तकलीफ आ सकती है। अब इसकी कुंडली के अंदर बेटा ये जो समय चल रहा है इसके लिए उपाय लिखो ताकि ये कंसंट्रेट कर सके और अच्छी पढ़ाई कर सके। उसके लिए छह दिन लगातार छह छह नीले फूल सांझ के समय जमीन के अंदर दबाओ। तांबे का एक छेद वाला पैसा लेके खाकी रंग का धागा जो पुलिस की वर्दी का रंग होता है उसमें पिरो करके इसके गले के अंदर डालो। और साथ ही तैंतालीस दिन लगातार चालीस ग्राम नाग केसर लेकर, तैंतालीस दिन चालीस ग्राम नाग केसर लेकर के उसको जल प्रवाह कर दो। ये नॉर्मल केसर नहीं, किसी भी पंसारी की दुकान से नाग केसर मिल जाता है बेटा, और बहुत सस्ता होता है। और ये उपाय करो बेटा। अब जब भी मकान बनाना हो उसके बाद करने वाला उपाय, यानी कि उसके साथ साथ जब मकान बनना शुरू हो और जब तक बने तब तक एक नारियल पूजा वाला, दस साबुत बादाम और दस छुआरे लेकर के हर शनिवार को दान करना या जल प्रवाह करना बहुत जरूरी होगा, वरना इस बच्चे को स्वास्थ्य स्वभाव की बहुत बड़ी दिक्कतें आ जाएंगी। इसलिए इस चीज का ध्यान रखना और पहले जो मैंने उपाय बताए वो करवा दो, तुम्हारा बच्चा बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ेगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी। खुश है दादा।
भगवान शिव को भोलेनाथ भी कहते हैं क्योंकि वो बहुत भोले हैं। कहते हैं उन्हें प्रसन्न करना बहुत ही आसान है, पर आखिर उन्हें प्रसन्न किस तरीके से किया जाए? गुरुदेव, सभी अपने जीवन में सुख और समृद्धि की कामना करते हैं। घर पे दुख आए ऐसा तो कोई भी नहीं चाहता, लेकिन सावन के महीने में ऐसे कौन से उपाय करें जिससे भगवान शिव प्रसन्न हो जाए?
बिल्कुल बेटा, भोलेनाथ जैसा नाम वैसा ही काम, ये सच बात है। भोलेनाथ किसी भी चीज से प्रसन्न हो जाते हैं। आप देखो लोग भांग धतूरा यही चढ़ा देते हैं, भोलेनाथ खुश हैं। भगवान के ऊपर पंचामृत चढ़ाए कोई या सिंपल पानी जाकर के चढ़ा दे, भोलेनाथ तब भी खुश है, ठीक है। और यही कारण, कारण क्या है, भगवान शिव के आप माथे पे देखते हैं कि चंद्रमा विराजमान है। चंद्रमा यानी कि वृषभ राशि का कारक, ठीक है। और इसके अंदर चंद्रमा की कलाएं जिस तरह से घटती बढ़ती हैं, समझिए, वो एक तरह की जो कलाएं हैं उनके गुण सारे के सारे श्री कृष्ण जी में पाए गए कि सोलह कला संपूर्ण, चंद्रमा की सोलह कला होती है, ठीक है। अब जो स्वयं अपने मस्तक के ऊपर चंद्रमा को रखते हैं उनकी इन कलाओं के अलावा भी कितनी कलाएं होंगी बेटा, इसका तो अंदाजा भी लगाना मुश्किल है। तो भोलेनाथ बिल्कुल शांत मन से रहते हैं, उनको सिर्फ आपका श्रद्धा भाव चाहिए, आपकी पूजा पाठ की विधि बिल्कुल नहीं चाहिए। हाँ, पूजा पाठ की विधि में इतना तो वो जरूर चाहेंगे कि आप कम से कम चल करके एक शिवलिंग तक जाएं और वहां जाकर के आप उनको जल अर्पित करें, फूल अर्पित करें, या जिस चीज का एक इंडिकेशन होता है ना कि अगर आपको ये चीज लेनी है तो ये, ये आप दे, या आपको किसी खास वार्ड में जाना है तो इस तरह की ड्रेस पहन के जाए। तो इसी तरह से बेटा अगर आपको अपने घर को खुशहाल करना है, आपको पराक्रम दिखाना है, आपको पराक्रम दिखाने वाली गेम वगैरह में जाना है या नौकरी में जाना है, तो लाल रंग के फूल अर्पित करें भोलेनाथ को। उससे भोलेनाथ साफ समझ आएंगे कि यह पराक्रम चाहता है मेरे से, और पराक्रम के अंदर बलबुद्धि देकर के आपको वो कामयाब करेंगे। अगर आप वाकई में बिजनेस को बहुत ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं, समझ गए, और आपका व्यापार रोज का लेन देन का है और जिसके अंदर पैसा शुमार है या दलाली के काम है, तो बेटा आप गेंदे के फूल वो भोलेनाथ को अर्पित करिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको लग्जरीज मिले और किसी भी तरह के मकानों के सुख मिले और सब चीजें, तो सफेद रंग के फूल आप उनको चढ़ा करके उसको आप भोलेनाथ से दुआ मांगिए। अगर आपको शादीशुदा जिंदगी के लिए कुछ भी अच्छा चाहिए, यानी कि आप, आप जीवन साथी की कामना करना चाहते हैं, तब भी आपको सफेद फूल ही अर्पित करने पड़ेंगे भोलेनाथ को। तो इस तरह से बेटा जिस तरह की चीज चाहिए उस तरह के फूल अर्पित करके आप भोलेनाथ से मांग सकते हैं। और जिन लोगों को बिल्कुल सात्विकता चाहिए, जो शांति चाहते हैं, जो चाहते हैं कि भोलेनाथ अपनी शरण में उनका मन लगाएं और उनके दिमाग को हमेशा शांत करके मोक्ष का रास्ता देंगे, तो वो लोग भक्तजन जो पीला चंदन है वो पीला चंदन भोलेनाथ को अर्पित करें। और पीला चंदन ये मार्केट में बना हुआ बिल्कुल नहीं बेटा, पीले चंदन की आराम से लकड़ी मिलती है, आप वो लेकर के उसको घिस के उसका पेस्ट बना करके वो जा करके भोलेनाथ के श्रृंगार में वो दीजिए। देखिए भोलेनाथ किस तरह से फिर आपकी पुकार सुनते हैं और आपको आपकी मंशा के अनुसार मालामाल जरूर करेंगे।
सावन के महीने में जो कोई भी सच्चे दिल से भगवान शिव को याद करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसके बारे में भी हम बात करेंगे, पर भी इस वक्त निरंजन हमारे साथ भागलपुर से जुड़ गए हैं। निरंजन, इससे पहले गुरुदेव से आप अपना प्रश्न पूछें, आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
हेलो हेलो
जी निरंजन, निरंजन क्या आपको हमारी आवाज मिल पा रही है?
जी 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 मिल रही है।
आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
नौ नवंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, नौ नवंबर उन्नीस सौ इकहत्तर।
और समय कितना बेटा,
समय कै बजे? कै बजे हमारा जन्म भेल?
सात बजे सांझ,
सात सात बजे शाम में,
मंगल दिन रहे।
मंगल दिन।
और कहाँ का जन्म है?
भागलपुर जिला में पीरपैती हजूर नगर गांव का नाम है। भागलपुर जिला में पीरपैती थाना।
क्या परेशानी है आपकी निरंजन?
जी बाबा,
बेटा तकलीफ बताओ क्या है तुम्हें?
हमें बिजनेस में या कोई भी काम करते हैं तो उसमें प्रॉफिट नहीं हो रही है, सब में घटे घाटा लग रहा है, सब काम छीने जा रहा है।
ठीक है बेटा, एक मिनट। तुम्हारी कुंडली के अंदर एक वाकई में बुरा योग है, सूर्य देव की दृष्टि शनि के ऊपर, और ये छठे घर में बैठे हुए सूर्य और बारहवें घर में बैठे हुए शनि, ये योग वाकई में ऐसा बनता है, कहते हैं जीवन साथी होते हुए भी उसके जो सुख भोगने चाहिए वो भी खराब, कामकाज के अंदर वाकई मामले खराब, और अपने शरीर का जोश अपना साथ ही नहीं देता। फिर ऊपर से चंद्र ग्रहण तुम्हारे तीसरे घर के अंदर बैठा हुआ अपने पराक्रम को कमजोर करके जिंदगी के अंदर बार बार फ्लक्चुएशन, कभी ऊपर कभी नीचे झूले की तरह झुलाता है। फिर जिसकी जन्म कुंडली के नौवें घर के अंदर कभी भी बुरे ग्रह बैठ जाए वो अकेला नहीं, उसका पूरा परिवार दुखी होता है। और नौवें घर के अंदर तुम्हारे मंगल और राहु का मेल इस तरह का बैठा हुआ और शनि की पूर्ण दृष्टि बेटा, जिसकी वजह से पूरे परिवार के लिए ये दुख का समय बना करके रखता है। इसके लिए उपाय लिखो बेटा। सबसे पहले एक काला सफेद कंबल लेकर के उसको अपने सर से सात बार उतार के मंदिर में दो। दूसरा उपाय है तैंतालीस दिन लगातार तीन केले तुमने मंदिर के अंदर देने हैं। ये तुम्हें उपाय हर साल करना है, एक बार अभी करो फिर हर साल करते रहो जन्मदिन के बाद। और तीसरा उपाय है बेटा, तांबे की गागर के अंदर मूंग साबुत भर के ढक्कन को पीतल का टांका लगवा के उसे जल प्रवाह करो, और ये गागर तुम्हें हर तीन महीने के गैप के ऊपर जल प्रवाह करनी है इस तरह से बंद करके। अगर तुम ये हर तीन महीने के गैप पे नहीं करोगे तुम्हारा कोई भी काम ढंग से नहीं चल पाएगा, तुम्हारी शारीरिक अवस्था पूरी अच्छी नहीं रहेगी, जीवन साथी के सुख कमजोर रहेंगे। अब इस मंगल को ठीक करने के लिए तुम्हें हर हफ्ते ही भगवान को खुश करना पड़ेगा, और वो क्या है, हर हफ्ते हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाओ, जिसके अंदर चमेली का तेल और हनुमान जी वाला सिंदूर ये मिला करके चढ़ाना होता है। आपके यहाँ मंदिर के पंडित जी आपको बता देंगे बेटा। अगर इन उपायों को तुम करते रहे तो परमात्मा की दया से तुम्हारा कामकाज अच्छा होगा, स्वास्थ्य अच्छा होगा, तुम्हारे शरीर का जोश अच्छा होगा और पूरा परिवार सुख पाएगा। और सालों साल ये हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाना बंद मत करना बेटा, जिंदगी में खुशहाली तुम्हारे जरूर आएगी। दाता खुश रहे।
भगवान शिव के स्वरूपों का क्या है रहस्य, जानेंगे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं गुरु मंत्र। भगवान शिव को हम कई नामों से जानते हैं। कोई उन्हें महेंद्र कहता है तो कोई उन्हें नीलकंठ कहता है, कोई उन्हें उन्हें देवों के देव महादेव कहता है। तो भगवान शिव के नाम तो कई हैं और रूप भी अनेक हैं। तो गुरुदेव आपसे जानना चाहेंगे कि भगवान शिव के रूप का क्या रहस्य है और क्या महत्व है हमारे जीवन में।
बेटा भगवान शिव, आप उनका स्वरूप देखिएगा, कि बिल्कुल सात्विक से नजर आते हैं। अगर कपड़ों के मामले में कहें तो सिर्फ एक खाल लपेट करके वो बैठे हुए हैं, पूरा शरीर नंगा है। उसके बाद में बिल्कुल शांत मुद्रा में वो हमेशा ध्यान में मग्न रहते हैं। उनके गले में देखिए सर्प है, सर पे शीश पे देखिए चंद्रमा विराजमान है और वहां से गंगा बह रही है और कंठ नीला है। तो स्वरूप ये क्या बताता है बेटा? ये बताता है कि गृहस्थी वाले इंसान को कैसा होना चाहिए। ये गृहस्थी के प्रतीक है बेटा, और परिवार को बनाना, चलाना और उसको आगे बढ़ाना और समाज के अंदर अपना नाम कमाने के लिए ये स्वरूप बनाया गया। कैसे? अब जो भोलेनाथ के गले के अंदर सर्प हैं, इसका मतलब जीवन भर समस्याएं आपके गले में पड़ी रहेंगी अगर परिवार में रह रहे हो। कभी पुत्र की, कभी पुत्री की, कभी बीवी की, कभी दुनियादारी की, कोई ना कोई समस्या सर्प रूपी आपके गले में पड़ी रहेगी। और कभी धन की कमी, तो कभी किसी के कड़वे बोल, और कभी किसी की यहां खुशहाली और कहीं दुख, यानी कि इन सबका मतलब नीला कंठ हर वक्त गला भरने के कगार पे बना रहता है। ठीक है, लेकिन आपको हमेशा शांत बने रहना है, इसीलिए चंद्रमा उनके मस्तक पर विराजमान है बेटा। हमेशा शांत मन से इन सारी समस्याओं का हल निकालना है, सबकी सुननी है और जिसकी भी सुननी है उनको बड़े प्यार से जवाब देना है और हर किसी को बड़े प्यार से टैकल करते हुए गृहस्थी को आराम से चलाना है, ना कि अपना तीसरा नेत्र खोल डालना है। ठीक है, यानी कि तीसरा नेत्र खोलना यानी कि गुस्सा आना, जो सामने आया उसे भस्म करना, यानी कि अपने और अपने का हालात खराब कर देना, ये तीसरा नेत्र करता है। लेकिन वो हमेशा भोलेनाथ का बंद रहता है। अगर बहुत ज्यादा उनको गुस्सा दिलाया जाए, कोई ऐसा नैतिक कार्य ही हो जाए जो कि नहीं होना चाहिए, जो ज्यादातर दुनिया वाले करते हैं, हमारे परिवार के लिए कभी हो जाता है ये, तो तब भोलेनाथ का त्रिनेत्र खुलता है। और नहीं तो ये सोची समझी जितनी भी जीवन को चलाने की जो व्यवस्था है बेटा, वो सब कुछ सोच के और धैर्य के साथ भोलेनाथ बड़ी शीतलता से ये गंगा अपने सर से निकालते रहते हैं, ताकि वो उनके विचार, उनकी वो जो सात्विक सोच और दूसरों का भला करने की जो उनके मन के अंदर मंशा है और अपने परिवार को बढ़ाने की, चलाने की जो मंशा है, वो गंगा रूपी पूरी दुनिया के अंदर फैले और उनका परिवार और वो स्वयं और उनका समाज और ये दुनियादारी सब भोलेनाथ के इन विचारों से चलती रहे और तो बहुत ही आराम से जिंदगी चलेगी। भोलेनाथ का स्वरूप ये बताता है बेटा। तो हर घर का जो मुखिया है, हर जो इंसान अपने घर को चलाने वाला है, उसको भोलेनाथ के स्वरूप जैसा होना चाहिए। अपनी समस्याओं को देखते ही भोलेनाथ का स्वरूप को इमेजिन करो कि आपके गले में सर्प है, ये तो हमेशा ही रहने हैं, लेकिन अपने माथे के चंद्रमा को याद करो कि किस तरह से ठंडे रह करके तुम्हें इन सबको झेलना भी है, समय भी बिताना है और समय के साथ में इन सबको ठीक भी करना है। तो हर घर के मुखिया को ऐसा होना चाहिए, भोलेनाथ जैसा।
भगवान शिव का स्वरूप जितना विचित्र है उतना ही आकर्षित करने वाला भी है। उसके बारे में कई अन्य रहस्यों पर से भी पर्दा उठाएंगे, पर अभी समय हो गया अगला कॉलर लेने का। हमारे साथ यश जुड़े हुए हैं बिलासपुर से। यश, आपका जो भी प्रश्न है उससे पहले आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
अच्छा जी, twenty fourth August. Hello.
Twenty four
जी यश बताइए।
हाँ जी मैम, मेरे date of birth twenty fourth August. Hello.
जी आगे बताइए।
बेटा, ये पूरी डेट ऑफ बर्थ टाइम बताओ, ये तोड़ तोड़ के मत बताओ। Twenty first
Twenty fourth August two thousand one.
नहीं, आवाज नहीं आ रही मुझे।
तो यश से संपर्क शायद से टूट गया, तो चलिए अब समय हो गया अगले प्रश्न का।
हाँ हाँ
गुरुदेव, आज हम बात कर रहे हैं सावन की, और अभी आपने कहा भगवान शिव जो है प्रतीक है गृहस्थ जीवन का।
हम्म हम्म
तो जो लोग निसंतान हैं और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द वो गृहस्थ जीवन की ओर बढ़े, उनके लिए क्या कुछ उपाय है आपके पास?
बेटा ये बिल्कुल सही सवाल। ये sawan ka mahina सही मायने में धरती पर जितने भी जीव हैं उन सबके परिवार बनाने का ही समय होता है। इस वक्त में आप देखो कि कितनी तरह के जीव जंतु धरती पर उत्पन्न होते हैं और इस वक्त में सबसे ज्यादा वजन अगर नए जीवों का ही धरती के ऊपर आता है और ये सबसे उत्तम समय है भोलेनाथ की इस मामले में भी कृपा पाने का। तो जिन लोगों को शरीर में कोई तकलीफ होने के कारण अपने परिवार को वो आगे नहीं बढ़ा पा रहे, उनके यहां बच्चा नहीं हो पा रहा है, इस वक्त में खास तौर पे इस चीज के लिए भोलेनाथ को पूजा अर्चना देकर के उनसे ये फल प्राप्त करना चाहिए, ये सबसे उत्तम है। बेटा सावन के महीने में ऐसे दंपतियों को जो कि औलाद चाहते हैं उनको खास तौर पे ये पूरा सावन बिल्कुल सात्विक बिताना चाहिए। और सात्विक में मैं ये नहीं कहता कि भूखे रहो, आप फल फ्रूट का सेवन करो, दूध का सेवन करो, घी का सेवन करो और खीर पूरे खाओ, कोई दिक्कत नहीं, समझ गए। लेकिन पूरे सात्विक, जिसमें कोई भी शराब, मांस या किसी भी तरह का इस तरह का भोजन जो कि त्याज्य माना जाता हो बेटा, वो बिल्कुल ना लो, समझे। और बिल्कुल सात्विक होके सुबह सवेरे जब सुबह पांच बजे मंदिर जब खुलता है बेटा, उस वक्त में ही मंदिर में पहुंचना बहुत जरूरी है। और वहां पहुंच के आप पंडित जी ने जो उस वक्त में भोलेनाथ को स्नान कराना है, जो पंचामृत चढ़ाना है, वो पूरा सामान आप अपने घर से लेकर के जाएं, बना करके लेके जाएं और वो पंडित जी को दीजिए कि जब वो भोलेनाथ को स्नान कराएंगे, उनके स्वरूप का जब श्रृंगार करेंगे, उससे पहले वो जब पंचामृत चढ़ाते हैं बेटा, वो सारा सामान आप अपनी तरफ से दीजिए। और ये देने के बाद में आप सिर्फ जो पंडित जी पूजा पाठ कर रहे हैं उनके साथ में तब तक बैठिए जब तक ये स्नान हो रहा है और उनका श्रृंगार हो रहा है। और उसके बाद में आप शिव चालीसा पढ़ सकते हैं, और नहीं तो जो रुद्र है प्रभु, वो आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। इतनी देर में जब ये श्रृंगार हो जाए उसके बाद में मियां बीबी वहीं पे बैठ के थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके ओम रुद्राय नमः, ओम रुद्राय नमः, ओम रुद्राय नमः का जाप जरूर करते रहे, कुछ भी फालतू करने की जरूरत नहीं। और उठते हुए भोलेनाथ के आगे शीश झुका करके, झोली फैला करके भोलेनाथ से ये मांगे कि वो परमात्मा आपकी झोली भरे, आपके परिवार को बड़ा करे। मात्र इतना सिंपल सा कर्म आप करके देखिए बेटा, परमात्मा आपकी झोली जरूर भरेंगे और आपका परिवार जरूर बड़ा होगा।
भगवान शिव को नीलकंठ भी कहते हैं, पर ऐसा क्यों, इसके बारे में भी जानेंगे। पर अभी इस वक्त हमारे साथ विनोद गुड़गांव से जुड़ गए हैं। विनोद, इससे पहले आप अपना सवाल करें, आप हमें अपने जन्म की तिथि, समय और स्थान बता दीजिए।
हाँ,
विनोद, टीवी को देख के मत बोलो बेटा, फोन पे बात करो।
जी
डेट ऑफ बर्थ सोलह नौ उन्नीस सौ छिहत्तर है। और
विनोद, अगर आप अभी टीवी आपने ऑन कर रखा है तो आपसे अनुरोध करेंगे कि टीवी बंद कर दीजिए और फिर गुरुदेव से बात कीजिए।
हाँ, मेरा डेट ऑफ बर्थ सोलह नौ उन्नीस सौ छिहत्तर है और स्थान मेरा श्री श्रीनगर है और दिन के बारह बजे
हम्म और समय कितना बेटा?
दिन के बारह बजे।
दिन के। क्या जानना चाहते हो बेटा?
मैं अपने जीवन के बारे में जो भी काम करता हूँ थोड़ा रह जाता हूँ, आध्यात्मिक में भी थोड़ा ऐसे ही रह जाता हूँ और आ, आ, जैसे नौकरी करता हूँ तो थोड़ा उसमें भी ऐसे ही रह जाता हूँ। तो बताइए कि मैं क्या करूँ। अभी मैं फिलहाल मैं मार्शल आर्ट बच्चों को सिखा रहा हूँ।
बेटा बात यह है तुम मार्शल आर्ट सिखा रहे हो, अच्छी बात है। कर्म स्थान के ऊपर बैठे हुए मंगल जो थोड़े खराब भी है, ये वाकई में पराक्रम के कामों के अंदर इंसान को अच्छा रखते हैं, ठीक है। लेकिन तुम्हारी कुंडली के अंदर एक प्रॉब्लम है कि तुम्हारे लाभ स्थान के अंदर बैठा हुआ काल सर्प दोष, कहते हैं जिस तरह की मर्जी लिखाई पढ़ाई हो, जो कुछ मर्जी सीखा हुआ हो, उसके अकॉर्डिंग लाभ नहीं देता। इसको ठीक करना बहुत जरूरी है। इसके लिए सबसे पहला उपाय तुम्हें हर साल कांसे के कटोरे के अंदर देसी घी का हलवा बना करके वो भरना चाहिए और देसी घी को बिल्कुल गर्म करके उसके ऊपर और डाल दो उस हलवे के ऊपर, और चांदी के नाग नागिन का जोड़ा डाल के मुंह देख करके साल में एक बार किसी न किसी को दान दो। और साथ ही साल में दो बार चार नारियल पूजा वाले लेकर के उनके ऊपर सरसों के तेल का तिलक लगा के और काले तिल लगा के उसको मंदिर में दो। ये साल में दो बार हर छह छह महीने के गैप पे दो। अगर ये उपाय करोगे तभी तुम्हारे लाभ निकलेंगे और तभी तुम्हारे जीवन अच्छा बनने की तरफ चलेगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात, तुम्हारी जन्म कुंडली के अंदर चंद्र और बृहस्पति का मेल गज केसरी योग है बेटा, लेकिन ये बैठा ऐसे घर के अंदर है कि अगर तुमने दूध पानी का दान कर दिया और कोई प्याऊ वगैरह लगवा दिया, कोई छबील बांट दी, तो ये बल्कि तुम्हारे परिवार के सुख, कमाई के सुख सबको उजाड़ देगा। इसके विपरीत अगर तुम शमशान घाट में जाकर के कोई प्याऊ लगवाते हो या हॉस्पिटल में जाके कोई प्याऊ लगवाते हो तो तुम्हारे लिए बहुत ही उत्तम हालात पैदा होंगे बेटा। तो ऐसे में अगर शमशान घाट में प्याऊ लगवाते हो तो तुम्हारे कामकाज के लिए बहुत ही अच्छे हालात बनेंगे। और प्लस तुम जिस कमरे के अंदर सोते हो उस कमरे की जो छत है वो पूरी तरह से रंग बिरंगी होनी चाहिए। यहाँ वहां पर एक रंग नहीं, कम से कम दो तीन रंग अगर वहां पे होंगे तो ये बारहवां घर जागेगा और तब ये शनि अष्टम में बैठे हुए तुम्हें पूरी तरह से फल देना शुरू करेंगे और तब तुम्हें जिंदगी के अंदर ऊंचाई की प्राप्ति होगी। खुश है दादा।
गुरुदेव, समय की थोड़ी कमी है, इसीलिए शो को जल्दी खत्म भी करना पड़ेगा, पर उससे पहले सावन के महीने का खास गुरु मंत्र आप हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
बेटा सावन के महीने के लिए खास गुरु मंत्र एक ही है कि भोलेनाथ को आपकी श्रद्धा चाहिए, आपके सात्विक भाव चाहिए, आपकी शांति चाहिए। तो पूरे सावन के महीने में जो जो इंसान पूरी तरह से शांत रह के और बुरे से बुरे माहौल के अंदर भी अपने अंदर धैर्य बना करके आराम से सोच करके काम करेगा, भोलेनाथ की कृपा उसके ऊपर बरसेगी। तो इस महीने सही मायने में आपको भोलेनाथ के दरबार पे जाकर के उनसे वादा करके आना चाहिए कि ये जितनी देर सावन चलेगा यही नहीं, मैं बाद में भी पूरे शांति का ध्यान रखूंगा, हर समस्या को आराम से सुनूंगा, हर समस्या का हल आराम से ढूंढूंगा, अपने परिवार के अंदर क्लेश नहीं करूंगा, किसी से द्वेष नहीं करूंगा। जैसे ही भोलेनाथ की ये प्रवृत्ति आपके अंदर आएगी बेटा, उसके बाद में जीवन के अंदर कोई ऐसी ऊंचाई या कोई ऐसा काम नहीं रह जाएगा जो कि अधूरा रह जाए। भोलेनाथ आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण करेंगे और हर और जब तक सावन है तब तक बेटा हर तरह का सात्विक खाने का ही सिर्फ प्रयोग करें, किसी भी तरह का भक्ष्य का सेवन न करें और भोलेनाथ की शरण में पूरा सावन जाकर के अपनी मनोकामना के लिए और अपने समाज के उत्थान के लिए बेटा उनसे मनोकामना करके आओ। आप दूसरों के लिए सुख मांग के आओगे, भोलेनाथ आपकी झोली ज्यादा से ज्यादा भरेंगे। आज का गुरु मंत्र बस यही बेटा। खुश है
गुरुदेव, बहुत बहुत शुक्रिया, ना सिर्फ हमारे दर्शकों की परेशानी का समाधान बताने के लिए बल्कि उनको तमाम जानकारी देने के लिए भी।
माता रानी सबको सुखी रखे, खुशियां बख्शे दाती।
तो चलिए, सावन के पावन महीने की तो आज से शुरुआत हो गई है, पर कल एक बार फिर से हम लौटेंगे एक नए विषय के साथ और कल हम बात करेंगे सावन के पहले सोमवार की। तो सावन के पहले सोमवार से संबंधित आपके मन में जो कुछ भी सवाल है उन सभी सवालों का जवाब आपको मिलेगा। GD वशिष्ट एक बार फिर से लाइव जुड़ेंगे, लेकिन आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।